यमुना एक्सप्रेसवे की तरह ही अब अलीगढ़-आगरा हाईवे का किनारा भी विकसित होगा। जी हां, हाईवे के किनारे औद्योगिक क्लस्टर को विकसित किया जाएगा। औद्योगिक विकास से जुड़ी शासन की एजेंसियां इस पर अध्ययन कर रही है ताकि यहां पर आसानी से निवेशकों को भूमि मुहैया कराया जा सके। बता दें, डिफेंस कॉरिडोर के पहले फेज के अंडला नोड में भूमि अब खाली नहीं है। नए निवेशक डिफेंस कॉरिडोर में भूमि लेने के लिए लाइन में खड़े हैं। इसी दिशा में डिफेंस कॉरिडोर की विस्तार योजना के लिए पनैठी से आगे भूमि अधिग्रहण का काम चल रहा है। हाईवे के छह लेन के लिए भूमि अधिग्रहण की जा रही है ताकि भविष्य में जरूरत के अनुसार उसे विस्तारित किया जा सके। फिलहाल चार लेन बनाया जा रहा है। केंद्र सरकार द्वारा पेश किए गए बजट में अलीगढ़-आगरा हाईवे के लिए धनराशि की व्यवस्था की गई है। इससे अलीगढ़ आगरा के बीच प्रस्तावित फोरलेन हाईवे का निर्माण अब तेजी पकड़ेगा। दो हजार तीन सौ पचासी करोड़ रुपए से बनने वाले पैंसठ किलोमीटर लंबे इस हाईवे के लिए फरवरी में टेंडर पास हो गया था, मगर भूमि अधिग्रहण का काम अभी भी जारी है। अफसरों का दावा है कि अगर सब कुछ सही समय पर होता रहा तो दो साल के भीतर रफ्तार का यह प्रोजेक्ट तैयार कर लिया जाएगा। सरकार की मंशा आगरा एयरपोर्ट को अलीगढ़ के डिफेंस कॉरिडोर से जोड़ने के लिए नए हाईवे और इसके सहारे आर्थिक गलियारा विकसित करने की है। इसे अलीगढ़ शहर के बाहर से गुजर रहे राष्ट्रीय राजमार्ग बाईपास से जोड़कर बनाया जाएगा और आगरा में खंदौली के पास यमुना एक्सप्रेसवे से जोड़ा जाएगा। जेवर एयरपोर्ट का तीसरा विकल्प हाईवे भी अलीगढ़ के डिफेंस कॉरिडोर के लिए होगा। यमुना एक्सप्रेसवे के सहारे विकसित हो रहे जेवर एयरपोर्ट अलीगढ़ पलवल मार्ग पर डिफेंस कॉरिडोर और अन्य उद्योगों के कारण अब संबंधित क्षेत्रों में भूमि नहीं बची है। साथ ही अलीगढ़ पलवल मार्ग पर यातायात का बोझ अधिक होने और आपात स्थिति के दौरान यह हाईवे आगरा और यमुना एक्सप्रेसवे तक पहुंचने का एक विकल्प होगा जो जेवर एयरपोर्ट तक पहुंचाएगा। साथ में अलीगढ़ आगरा के मध्य पचासी किलोमीटर लंबे दो लेन हाईवे पर जाम की समस्या से भी लोगों को निजात मिलेगा।
हम हैं देश के दिल उत्तर प्रदेश की धड़कन, Uttar Pradesh Times.